हेलो फ्रेंड्स वेलकम बेक इन एग्रिकल्चर कंटेंट फॉर इस्टडी चेनल तुड़े वी आर डिस्कसिंग अबाउट फॉदर आफ डिफरेंट डिसिप्लेंज ओफ एग्रिकल्चर विच आर मोस्ट यूसपुल फॉर अपकमिंग एग्रिकल्चरल कॉंपुटिटिव तो आज हम डिस्कस करेंगे फॉदर आप डिफरेंट डिसिप्लेंज ओफ एग्रिकल्चर यदि आप हमारे चेनल पर नए हैं तो आप हमारे चेनल को सब्सक्राइब करें तथा ऐसे इंपोर्टेंट वीडियो प्राप्त करने के लिए इस चेनल पर बने रहे तथा इस वीडियो आपको agriculture based different competitive exam में फाइदा पहुचाएगा चुंकि सभी agriculture competitive based exam में जो agriculture based subject wise father's की नेम पूछे जाते हैं वो इस videos में आप राप्त करेंगे तो इस्टार्ट करते हैं fathers of different disciplines of agriculture फर्स्ट सबजेक्ट और father name फर्स्ट है एग्रोनॉमी एग्रोनॉमी के फादर है पित्रो डेक्री सेंजी नेक्स्ट है एग्रो क्लाइमेटोलोजी जिसमें हम क्या होता है क्लाइमेट का study करते है उसमें एग्रोक्लाइमेटोलोजी के फादर को नेक्स्ट है एग्रोमेटोलोजी एग्रोमेटोलोजी के फादर है डी एन वॉलिया नेक्स्ट है एग्रिकल्चर केमेस्ट्री एग्रिकल्चर केमेस्ट्री के फादर है जिससे स्वान लीबिंग नेक इसलिए नामक एंटिबायोटिक्स की खोज की थी इसके लिए इन्हें एंटिबायोटिक्स के फादर कहा जाता है नेक्स्ट है बायोलोजी, बायोलोजी के फादर है एरिस्टोटल नेक्स्ट है बोटनी, बोटनी के फादर है थियोफेस्टस नेक्स्ट है बेक्टेरियो लॉजी बेक्टेरियो लॉजी के फादर है लिवेन हॉक एंटोनियो वॉन लिवेन हॉक इन्हें माइक्रोबाइलोजी के भी फादर कहा जाता है बायो केमेस्ट्री बायो केमेस्ट्री के फादर है जीसस वॉन लिविंग नेक्स्ट है crop rotation, crop rotation के फादर है Norfolk नेक्स्ट है cytology, cytology में हम study of cells that means cytology, जिसके फादर है Robert Hook नेक्स्ट है cytoplasmic inheritance, cytoplasmic inheritance के फादर है Karl Korenz नेक्स्ट है cooperative movement in India, इसके फादर है Ian Nicholson नेक्स्ट है DNA fingerprinting, DNA fingerprinting techniques इसके फादर है Alec Jeffries नेक्स्ट है economic ecology, economic ecology के फादर है MS Swaminaathan नेक्स्ट है extension education, extension education के फादर है A.C.man and nap and N.K. Singh जो A.C.man and nap है वो कहां के है USA के और N.K. Singh है ये इंडिया के तो extension education के फादर है फादर तो A.C.man and nap कहलाएंगे और जो इंडिया, Indian father N.K. Singh नेक्स्ट है experimental genetics, experimental genetics के फादर है Thomas Hunt Morgan नेक्स्ट है forest pathology, forest pathology के फादर है Robert Hurting इन्होंने एक book भी लिखा था, disease of trees इन्हें ही tropical plant pathology के भी फादर कहा जाता है नेक्स्ट है natural farming, natural farming के है mesenubu fekuoka mesenubu fekuoka इसे ही natural farming के फादर कहा जाता है ये एक Japanese farmer थे, इसलिए इन्होंने जो natural farming के फादर कहा जाता है नेक्स्ट है organic farming, organic farming के फादर है Albert Howard नेक्स्ट है fermentation, fermentation एक process होती है जिसमें different प्रकार के जो gyms, enzymes, bacteria का यूज करके material को breakdown किया जाता है ये इस process के फादर है Lewis pasture नेक्स्ट है field plot experiment, field plot experiment के फादर है J.B. Bossingault नेक्स्ट है fruit and vegetable preservation, fruit and vegetable preservation के फादर है Nicholas Appert अब नेक्स्ट है genetics, genetics से फादर है Gregor John Mendel चुंकि सभी लोग जानते है कि जो genetics है, genetics हमें हम क्या inheritance का study करते है तो उसके फादर है Gregor John Mendel नेक्स्ट है genetic engineering, genetic engineering के फादर कोन है Paul Garg नेक्स्ट है green revolution, green revolution के फादर है Dr. Annie Borlaug, Dr. Normani Borlaug यह क्या है world green revolution के फादर है और नेक्स्ट है golden revolution, golden revolution के फादर है Dr. Indo Potricus नेक्स्ट है golden revolution in India जब यह है world golden revolution के फादर है Dr. Indo Potricus और golden revolution in India, इंडिया में कौन है Dr. K. L. Chadda नेक्स्ट है Indian remote sensing, इंडियान remote sensing के फादर कोन है Dr. P. R. Pistroti नेक्स्ट है green revolution in India, green revolution in India इंडिया में green revolution के फादर कोन है Ms. Swaminathan और world में green revolution के Dr. Annie Borlaug अब बात की जाए इंडिया में green revolution के फादर Ms. Swaminathan इन्हें ही जो है 1987 में world food prize भी मिला था इन्होंने wheat वीट की जो वेराइटी है ड्वार पर वेराइटी उसका research किया था और green revolution को ले आये थे नेक्स्ट है hybrid rice, hybrid rice के फादर है Yvon Longping, नेक्स्ट है hybrid cotton, hybrid cotton के फादर है City Patil, एक कहां है इंडिया में Indian plant pathology, Indian plant pathology के फादर है Ease Butler, नेक्स्ट है Indian rust, Indian rust के फादर को ने Dr. Casey Menta, इन्होंने rust की खोज की थी इंडिया में इसलिए इन्हें Dr. Casey Menta को, Menta को Indian rust के फादर कहा जाता है Indian mycology, Indian mycology के फादर है Ease Butler, mycology भी किसका study होता है? इंडिया निकोलोजी, इंडिया निकोलोजी के फादर है R. Misra, नेक्स्ट है Indian plant breeding, इंडिया प्लान्ट ब्रीडिंग के फादर है Dr. BP Pal, नेक्स्ट है Immunology, इम्यूनोलोजी के फादर है Edward Jenner, ऐसे ही important वीडियोज प्राप्त करने के लिए हमारी चेनल पर बने रहे, ताकि आप अग्रिकल्चर कॉंपिटिटिव बेश्डी एक्जामस में इसका फाइदा ले सके, थेंक्स पॉर वाचिंग इस वीडियो